11 नवंबर 1675 को गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के 10वें गुरु बने थे। वो अपने पिता गुरु तेग बहादुर जी के बलिदान के बाद इस पद पर आसीन हुए। गुरु गोविंद सिंह जी ने सिख धर्म को नई दिशा दी और सिख समुदाय को मजबूत और संगठित किया। उन्होंने सिखों में वीरता, त्याग और धार्मिक स्वतंत्रता के गुणों का संचार किया। गुरु गोविंद सिंह जी का सबसे महत्वपूर्ण योगदान खालसा पंथ की स्थापना थी, जो उन्होंने 1699 में बैसाखी के दिन की थी। उन्होंने सिखों को आत्मरक्षा के लिए हथियारों का प्रशिक्षण भी दिया और उन्हें 5 ककारों को धारण करने की परंपरा दी, जो सिख पहचान का प्रतीक बने। उनकी शिक्षाएं और उनका बलिदान आज भी सिख समुदाय के लिए प्रेरणा का स्रोत है। उनके जीवन का उद्देश्य मानवता की सेवा, धर्म की रक्षा और सच्चाई की स्थापना करना था। 11 नवंबर 1888 को जे.बी. कृपलानी का जन्म हुआ था। वो एक प्रख्यात स्वतंत्रता सेनानी, समाज सेवी और गांधीवादी विचारक थे। उनका पूरा नाम जीवत राम भगवान दास कृपलानी था, लेकिन वो जे.बी. कृपलानी के नाम से अधिक प्रसिद्ध हुए। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कृपलानी महात्मा गांधी के निकट सहयोगी रहे और कांग्रेस के प्रमुख नेताओं में गिने गए। 1946 में वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने। भारत की स्वतंत्रता के बाद भी उन्होंने सामाजिक और राजनीतिक आंदोलनों में सक्रिय भागीदारी जारी रखी। 1950 में चुनाव हारने के बाद उन्होंने प्रजा समाजवादी पार्टी बनाई। कुछ दिनों बाद उन्होंने इस पार्टी से इस्तीफा देकर स्वतंत्र नेता के रूप में कार्य किया, जिसके बाद 1977 में भारत में आपातकालीन सरकार का विरोध किया और जेल भी गए। कृपलानी अपने जीवन के अंतिम समय तक सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों के लिए सक्रिय रहे और उनके योगदान को भारतीय राजनीति और समाज में आज भी सम्मानपूर्वक याद किया जाता है। जीवतराम भगवान दास कृपलानी का निधन 19 मार्च 1982 को अहमदाबाद में हुआ था। 11 नवंबर 1885 को अनुसुईया साराभाई का जन्म हुआ था। वो भारत की पहली महिला श्रमिक नेता और समाज सुधारक थीं, जिन्होंने मजदूरों के अधिकारों के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। अनुसुईया साराभाई को विशेष रूप से अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना के लिए जाना जाता है। उन्होंने अहमदाबाद में कपड़ा मिलों में काम करने वाले श्रमिकों की कठिनाइयों को देखा और उनके लिए बेहतर वेतन, काम करने की उचित स्थितियां और महिला श्रमिकों के अधिकारों के लिए संघर्ष किया। अपने आंदोलन और नेतृत्व क्षमता के कारण वो मजदूरों के बीच मोटा बेन यानी कि बड़ी बहन के नाम से जानी जाने लगी।
उनके कार्यों ने भारत में श्रमिक संघ आंदोलनों की नींव रखी और आगे चलकर भारतीय श्रमिक आंदोलनों के विकास में अहम भूमिका निभाई। अनुसुईया साराभाई का जीवन समाज सेवा और न्याय के लिए समर्पित था और उनके योगदान को आज भी भारतीय श्रमिक आंदोलन में आदरपूर्वक याद किया जाता है। 11 नवंबर 1938 को मैरी मैलोन का निधन हुआ, जिन्हें टाइफाइड मैरी के नाम से भी जाना जाता है। मैरी मैलोन एक आयरिश अमेरिकी रसोइया थी जो टाइफाइड बुखार के संक्रमण का पहला ज्ञात असिम्प्टोमैटिक कैरियर बनी। उन्होंने अमेरिका में कई परिवारों में खाना पकाने का काम किया, जिसके दौरान कई लोग टाइफाइड से संक्रमित हुए। मैरी का मामला चिकित्सीय इतिहास में इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि उन्होंने खुद कभी टाइफाइड के लक्षण महसूस नहीं किए थे, लेकिन वो बीमारी को फैलाती रहीं। उनकी पहचान के बाद न्यूयॉर्क के स्वास्थ्य अधिकारियों ने उन्हें क्वारंटाइन में रखा था। दो बार क्वारंटाइन में रहने के बाद भी वो छिपकर रसोइये का काम करती रहीं, जिससे और लोगों में संक्रमण फैला। उनका जीवन चिकित्सा विज्ञान में रोग प्रसार और रोकथाम की महत्वपूर्ण समझ विकसित करने में सहायक बना। मैरी मेलोन का मामला आज भी महामारी विज्ञान और सार्वजनिक स्वास्थ्य में रोगवाहक व्यक्तियों की पहचान और प्रबंधन के महत्व को रेखांकित करता है। 11 नवंबर 1918 को पहला विश्व युद्ध समाप्त हुआ था। ये युद्ध 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ था और 11 नवंबर 1918 को आर्मिस्टिस की घोषणा के साथ समाप्त हुआ, जब जर्मनी ने शांति की शर्तों को स्वीकार किया। पहले विश्व युद्ध में प्रमुख यूरोपीय शक्तियों के बीच भारी संघर्ष हुआ, जिसमें कुल 30 देशों ने भाग लिया था। इसमें अलाइड पावर्स जैसे कि ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और बाद में अमेरिका और सेंट्रल पावर्स यानी कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और तुर्की के बीच युद्ध चला था। ये युद्ध लगभग 4 वर्षों तक चला और इसमें लाखों सैनिकों और नागरिकों की जानें गईं। आर्मिस्टिस के बाद 1919 में वर्साई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए, जिसने जर्मनी और उसके सहयोगियों के साथ शांति की शर्तें तय की और युद्ध के परिणाम स्वरूप कई राजनीतिक और भू राजनीतिक परिवर्तनों को जन्म दिया। 11 नवंबर को अब वेटरन्स डे के रूप में भी मनाया जाता है, जो सभी युद्धों में भाग लेने वाले सैनिकों के योगदान को सम्मानित करने के लिए एक महत्वपूर्ण दिन है। 11 नवंबर 2006 को अमेरिकी छात्र टायलर विलियम्स ने जेएनयू छात्र संघ चुनावों में उपाध्यक्ष पद पर जीत हासिल की थी। टायलर, जो जेएनयू में हिंदी के छात्र थे, कम्युनिस्ट विचारधारा से बेहद प्रभावित थे और उनकी हिंदी बहुत मजबूत थी। टायलर की जीत ने यह दिखाया कि जेएनयू जैसे विश्वविद्यालय में विचारधारा और राजनीति के मुद्दे कितने महत्वपूर्ण होते हैं। उन्होंने 28 वर्ष की उम्र में 300 से अधिक वोटों के अंतर से उपाध्यक्ष पद पर विजय प्राप्त की थी, जिससे यह स्पष्ट हुआ कि उनके विचार और नेतृत्व में छात्रों का विश्वास था। नक्सलबाड़ी आंदोलन पर टायलर ने बीबीसी से कहा था कि भारत के छोटे छोटे गांव में लोग बुनियादी अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे हैं और अगर वे हथियार उठाते हैं तो उनका समर्थन किया जाएगा। ये बयान उनकी राजनीतिक विचारधारा को दर्शाता था। टायलर की इस जीत और उनके विचारों ने जेएनयू की राजनीति में एक नया मोड़ दिया, जो आज भी छात्रों और राजनीति में चर्चा का विषय है।